तेरे में द्याएगी चोथी एक्ससाइज यानि तेरे दसनलों चार के चोथे प्रस्ण पर आज हम पहुच गए हैं तो आजए सॉल्व करते हैं क्या है प्रस्ण दातु की चादर से बना और उपर से खुला एक बरतन संगुशिनक के आकार का है जिसकी उचाई 16 cm है तथा नि उस चादर का मूल 8 रूपए प्रती 100 cm स्केर की दर से याद करना है पाई की वहलू हम यह लेनी है तो मालीजे का पहले हम एक संकु बना लेते हैं मालीजे का यह कोई संकु है और इस संकु की जो उंचा ही है एज वह इनों दे रखी है 16 cm नीचे की तिरिज्या है 8 cm है और ऊ कार 2 बरावर है 20 cm हल देखते हैं संकुआ कार संकुआ कार बर्तन की उंचाई एज बरावर 16 cm उपरी तिरिज्या आर टू बरावर 20 cm और निचली तिरिज्या आर वन बरावर 8 cm समसे पहले दूद का मूल यहाद करना है तो दूद का मूल अर्था इसकी धारता निकालनी है कितना दूद आएगा तो इसका हमने आयतन निकालना है तो हम जानते हैं संकु का आयतन संकु का आयतन बरावर एक वट्टे तीन पाई एच आर वन इसक्वेर पलस आर टू इसक्वेर पलस आर वन इंटू आर टू अब इनकी वेलू रख देते हैं तो एक वट्टे तीन पाई का मान इसको 314 वट्टे में सौल इख सकते हैं एच की वेलू 16 है आर टू की वेलू 20 का वर्ग जमा आठ का वर्ग जमा आठ गुड़ा में 20 इनकी सौल करेंगे तो एक वट्टे तीन गुड़ा में 300 14 वट्टे में 100 गुड़ा में 16 अगर देखो यहां से पाँच का इसक्वेर सभी जग़े से को मना जाएगा तो चार का इसक्वेर को मना गया तो यहां पर चार पंजे 20 यानी 5 का स्क्वेर 4 दू नी 8 यानी 2 का स्क् पंजे बीस इस तरह से घड़ना है वो आसान हो जाती है तो यह हो गया 16 गुड़ां में गुणा में 2549, 3949 यह इससे तेरे बार कट गया तो यह थे 314 गुणा में 256 गुणा में 13 गन सेंटीमीटर या मीटर सेंटीमीटर क्यों अब इसको हमने क्या करना है लीटर में बदलना है तो यह सेंटीमीटर क्यों है तो लीटर में बदलने के लिए 314 गुणा में 256 गुणा में 13 गुणा में एक हजार का हम इसमें भाग दे देंगे तो यह हो जाएगा फिर लीटर में अब इमारे लीटर में आ गया अब हमें 20 रुपए प्रती लीटर की दर से दूद का मूली गयात करना है तो बरावर जो लीटर है तीन सो चौदे बटे में 100 गुणा में 256 गुणा में 13 गुणा में चंशत गुणा में 256 रुटे में यह पूरा 10,000 अब 324घुणा में 26 गुणा करेंगे तो यह आजाए преп 90 μια 156 गुणा में 256 रुटे में पूरा दस जार इन दोनों का गुड़ा करेंगे तो हमें प्रावत होगा तो बटे में दस जार है जब इसको हम हल करेंगे तो दसमला में यहां लग जाएगा यानि 208.9984 तो 99 है इसको हम एक रुपई कर सकते तो यह हो जाएगा 209 रुपई यानि जो दूद की कुल कीमत आएगी वो इस बरतन को बनाने के लिए प्रिक्ट दात के चादर का मूले 8 रुपई परती 100 cm स्केर की दर से याद करना है तो इसके लिए हमें शेत्रफन निकालना होगा और शेत्रफन निकालने के लिए हमें इसकी L की भी आवस्कता होगी तो सबसे पहले हम L ही निकाल लेते हैं और L इस माइनस 8 का वर इनकी वेलू ये दे रखी है तो 16 16 256 होते हैं प्लस यह हो गया 12 12 12 144 होते हैं और इन दोनों का जोड़ होगा 400 अर्थात L की वेलू कितनी आ गई 20 cm होगी अब दातू की चादर का खित्तरफल बरावर संगो का प्रश्ठी चेत्रफल बक्री चेत्रफल जनि पाई L R1 प्लस R2 और प्लस इसका हमें और निकालना पड़ेगा क्योंकि ये नीचे से बंद होगा तो यह होगी पाई आर 1 स्केर अर देगो हैं यहां से पाई सारी कॉमर है तो पाई बाहर ले ली L, R1 PLUS R2, और PLUS R1 factorial, PI का मान होग aí 314 बटे में 100 गोड़ा में L का मान 20 R1 PLUS R2 20 PLUS 8 PLUS 88 64 हो गया तो 314 बटे में 100 गोड़ा में 20 गोड़ा में 28 हो गया और प्लस में 64 अब इसको आगे हल करेंगे हम तो यह आज़ेगा 314 बटे में 100 गुड़ा में 28 दूनी 56 यानी 560 प्लस 64 314 बटे में 100 गुड़ा में इनको जोड़ करेंगे तो 466 12 यानी 624 तो यह होगे हमारा 624 इन दोनों का गुड़ा यानी सेंटी मीटर स्केर अब मुल्य बताना है हमने 8 रुपई प्रती 100 मीटर स्केर की दर से तो मुल्य बड़ाबर 314 गुड़ा में 624 बटे में 100 गुड़ा में 8 और बटे में 100 आएगा क्योंकि प्रती 100 है तो आप हम इनका गुड़ा करेंगे अब इन सभी का इसमें और इसमें इसका गुड़ा करके एक 10,000 से भाग देंगे तो हमें मिलेगा 156.75 रुपई तो इसको कार हमने आज चौथा प्रस्ट कप्र लिए कल यानिया के लिए वीडियो में हम आप से फिर मिलते हैं इसके एक बच्चे गुए प्रस्ट के साथ तो आज के लिए इतना ही दैनेवाद